आइए अब हम आ, अब थोड़ा ज़्यादा चलना है। अब नारद कुंड, नारद वन और श्याम वन का दर्शन हुआ। अब श्याम वन से लेकर हमें Mansi Ganga पहुंचना है। जबरदस्त स्थान, दिवाली के दिन Mansi Ganga का निर्माण हुआ था। तो अब हमारा अगला पड़ाव जो है Mansi Ganga है। सभी भक्त श्याम वन, श्याम कुंड का दर्शन करते हुए, नारद कुंड का दर्शन करते हुए, ये दोनों दर्शन करते हुए हम Mansi Ganga की ओर आगे बढ़ेंगे।
बोलिए गोवर्धन महाराज की जय। तो गोविंद टीवी के माध्यम से हम जो व्रज 84 की आप सभी को दर्शन करा रहे हैं, उसमें हम इस स्थान पे, इसका नाम है Mansi Ganga. तो बहुत ही सुंदर, बहुत ही पवित्र ये स्थान है। यहाँ पे हम सब आपको जो बाहर के दर्शन है Mansi Ganga के उसके भी कराएंगे और मुख्य मंदिर जो यहाँ पे विराजमान है भगवान उसका भी दर्शन कराएंगे। तो यहाँ के हम पुजारी जी से पूछेंगे कि क्या है वास्तविक में यहाँ का महत्व। तो महाराज जी आपका नाम?
विनोद पंडित जी।
तो विनोद पंडित जी हमारे साथ है जो यहाँ के पुजारी जी है और यहाँ पे और भी सब पुजारी हमारे साथ उपस्थित है। तो हम विनोद पंडित जी से निवेदन करेंगे कि गोविंद टीवी के माध्यम से आप सभी को यहाँ के दर्शन कराए और यहाँ क्या भगवान की वास्तविक में लीला कथा हुई है, यहाँ स्थान का क्या महत्व है वो हमें बताएंगे। हरे कृष्ण।
बोलिए गोवर्धन महाराज की जय, श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, radhe radhe, जय श्री राधे। ये भैया Mansi Ganga मुकुट मुखारविंद मंदिर है। गोवर्धन महाराज के यहाँ दो स्वरूप का दर्शन है। ये गोवर्धन महाराज हैं और ये भगवान कृष्ण हैं। भगवान कृष्ण बता रहे हैं ब्रजवासियों से क्या गोवर्धन पूजन करो। यहाँ दो स्वरूप का दर्शन है। सर्वप्रथम भगवान कृष्ण ने ही गोवर्धन महाराज को पुजवायो। सबसे पहले ब्रजवासी इंद्र की पूजा किया करते थे भैया। भगवान कृष्ण का अवतार होने के बाद में कृष्ण ने जो है इंद्र का मान मर्दन करके गोवर्धन महाराज को पुजवायो और गोवर्धन महाराज को मान बढ़ायो भैया। तो भगवान कृष्ण कह रहे हैं ब्रजवासियों से कि हे ब्रजवासियों, ऐसे प्रत्यक्ष देवता की पूजा करो जो आपके सब मनोरथ पूर्ण करें। तो भगवान कृष्ण ने गोवर्धन महाराज को सर्वप्रथम पुजवाया ब्रजवासियों के साथ में लेकर के। ये जो है गोवर्धन महाराज, ये कृष्ण है। एक रूप से पूजत है, दूजो रहो पुजाए, और श्रेष्ठ भुजा फैलाए के मांग मांग के खाए। डला ब्रजवासी भर भर के लामे और गोवर्धन महाराज लंबे लंबे हाथ करके भैया सबन ने ले जामे। ऐसो बतामे हैं कि जा समय कृष्ण ने गोवर्धन महाराज को पुजवायो तो बास में गोवर्धन महाराज ने सवा लाख मन भोग आरोग्य कियो। हाँ, तो यह को बड़ा विचित्र जो है महिमा है या स्थान की। ये बगल में जो है Mansi Ganga है, Mansi Ganga मैया और पार लगा दे जीवन की नैया। Mansi Ganga महारानी और जीवन की दूर करे सब परेशानी। ये Mansi Ganga जो है कैसे प्रागट्य भई, ये गोवर्धन पर्वत की श्रृंखला है। साढ़े तीन कोस लंबा पर्वत है गोवर्धन पर्वत। यहाँ पे ग्वाल वालों को साथ में लेकर के भगवान कृष्ण गौचारण लीला कर रहे थे भैया। तो यहाँ पर जब गौचारण लीला कर रहे तो कृष्ण के वो कृष्ण को मारने के लिए कंस के द्वारा सर्वप्रथम पूतना, अघासुर, बकासुर, इसी क्रम में एक वृत्तासुर नाम का राक्षस भेजा गया कृष्ण का वध करने के लिए। लेकिन भगवान कृष्ण तो जो अंतर्यामी है और वो वृषभ के रूप में आयो भैया, तो गौ के रूप में आयो, वृषभ के रूप में आयो। भगवान कृष्ण ने उसको जो है पहचान लिया और उसका पैर पकड़ के वध कर दिया। अब ग्वाल बाल बोले, कान्हा हम तुम्हारे संग नहीं खेलेंगे नहीं खाएंगे भैया। बोले ऐसा क्यों? नहीं आपको तो गौ हत्या का दोष लगा है। अरे ये तो राक्षस है, दैत्य है, ये तो, ये तो हम सबको मारता है ये तो। बोले नहीं नहीं कुछ भी सही, देखो ये हमारा सनातन धर्म है, ये हमारी परंपरा है, भले वो राक्षस है दैत्य है लेकिन फिर भी वो गौ के रूप में है। तो ग्वाल बाल सखा क्या बोले भगवान कृष्ण से कि आपको गौ हत्या का दोष लगा है, आपको जो है गंगा स्नान करना पड़ेगा। अब भगवान कृष्ण बोले भैया गंगा स्नान करना पड़ेगा? बोले हाँ। तो गंगा स्नान, बोले गंगा ही तो मेरे चरणों से निकली हुई है। भागीरथी जो गंगा है वो भगवान कृष्ण के चरणों से निकली हुई है। जब राजा बलि को छलने के लिए वामन अवतार रूप धारण किया भगवान विष्णु ने, तो जब तीन पग में ती सब कुछ नाप लिया, तो जब उनका एक पग जो है ब्रह्मलोक में पहुंचा, तो ब्रह्मा जी ने अपने स्वामी का जो है पैर को पहचान लिया। बोले ये तो मेरे स्वामी का पैर है, उनके अंगुष्ठ का प्रक्षालन करके अपने कमंडल में रख लिया। वही बाद में जो है भागीरथी जी तपस्या करके और प्रसन्न करके जो है गंगा जी को अवतरण किया, भोलेनाथ की जटाओं में लेकर के वो यहाँ लाए। तो वही भगवान कृष्ण के चरणों का जल ही वो गंगा माँ है, भागीरथी गंगा। तो भगवान कृष्ण बोले कि भैया गंगा तो जो मेरे चरणों से निकली हुई है। और बोले यमुना जी में, अच्छा इसका सब जो है श्रीमद् भागवत में वृत्तांत है, अगर संहिता में वृत्तांत है इसका Mansi Ganga का। बोले यमुना जी में स्नान करो। बोले यमुना जी मेरी पटरानी है, क्योंकि जो सोलह हज़ार एक सौ आठ में आठ जो पटरानी है कृष्ण की भैया, वहाँ में एक पटरानी कालिंदी नाम की जो है वो यमुना जी है। बोले यमुना जी मेरी पटरानी है। तो भगवान कृष्ण ने ये प्रस्ताव रखो कि ऐसा होए आप गंगा स्नान करा रहे हो, यमुना स्नान करा रहे हो, मैं एक ऐसी गंगा प्रकट करूँगा मन से, मन से ऐसी गंगा प्रकट करूंगा या मैं गंगा, जमुना, सरस्वती, कावेरी, सरयू, नर्मदा, गोदावरी, सब तीर्थ और सब नदी और सब जो है यहाँ विराजमान हो जाएंगी। तब तो आप मुझको प्रमाणित करोगे कि जो मैं गंगा प्रकट करूंगा वो वास्तव में गंगा माँ है और पुनीत है, पावन है, पवित्र है। बोले अच्छा ठीक है। तो भैया कृष्ण ने मन से बंसी से खोद के यहाँ पे जो है वो गंगा मैया प्रकट करी, मन से करी तो ये मानसी गंगा या को नाम रखो गयो। ये मानस की मन की मनोकामना को पूर्ण करने वाली गंगा माँ है। हाँ, ऐसा जल आपको कहीं अन्यत्र नहीं मिलेगा। ये जल साक्षात कृष्ण और गोवर्धन महाराज का चरणामृत है, क्योंकि आपने देखा होगा मानसी गंगा के मध्य में गोवर्धन पर्वत की श्रृंखला है, है ना। तो जब जहाँ जो जल, ये पारस है भैया, ये गोवर्धन पर्वत क्या है, ये पारस है। हाँ, इसका चरणामृत अमृत तुल्य है। मैं तो कहता हूँ अमृत से भी बढ़कर है, तुल्य नहीं बढ़कर है इसका चरणामृत। तो इसका जो जल है ना वो साक्षात अमृत के समान है, क्योंकि बगल में गोवर्धन पर्वत श्रृंखला है, पानी का झगोरा लगता रहता है, तो वो सब चरणामृत में परिवर्तित होता रहता है। तो ये मानसी गंगा का जो है। अच्छा, अब जो है यहाँ के ब्रजवासी ग्वाल वाल क्या कहते हैं गोवर्धन पूजा के लिए, क्या जो है वो चार लाइन में आपको सुनाना चाहूँ। अरे चलो रे भैया श्री गिरिराज पूजा करेंगे, और कलयुग के हैं प्रथम देवता उनको ही ध्यान धरेंगे। चलो रे भैया श्री गिरिराज पूजा करेंगे। अरे श्री कृष्ण पूजन पुरंदर को छुड़ाए दियो। पुरंदर माने इंद्र, भगवान कृष्ण ने इंद्र का पूजन मेट दिया, क्योंकि जिसका अहंकार, जिसको अहंकार होता है ना, भगवान उसके अहंकार को दूर कर देते हैं। हाँ। अरे श्री कृष्ण पूजन पुरंदर को छुड़ाए दियो, और लेके संग गोपी ग्वाल गिरवर पूजाए दियो, और आप ही खवायो और आप ही ने खाए लियो, गिरवर को मान तीनों लोक में बढ़ाए दियो। हम इनकी शरण पड़ेंगे आज गिरिराज पूजा करेंगे। चलो रे भैया श्री गिरिराज पूजा करेंगे। क्रोध कियो इंद्र मेघमालन को बुलाए लियो, और ब्रज को डुबाओ ऐसो हुक्म सुनाए दियो। देख हाल लाल गिरी नख पे उठाए दियो, और डूबते ही ब्रज एक पल में बचाए लियो। ये नैया पार करेंगे आज गिरिराज पूजा करेंगे। चलो रे भैया श्री गिरिराज पूजा करेंगे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा गोविंद टीवी को। मैं मेरा अनुभव सुना हूँ, चार पाँच साल का जब से था तब से हम गिरिराज परिक्रमा करते हैं।
लेकिन आज जो हमें दर्शन मिला है ऐसा दर्शन कभी नहीं मिला, क्योंकि जब जब हम वहाँ जाते हैं तो लाखों की भीड़ लगी होती है। मत्था टिकाना टिकाने में भी इतना समय नहीं देते हैं, जल्दी जल्दी भागो। और यहाँ सारे पुजारी सारे पंडे खड़े होकर बड़े भाव से प्रेम से ये वर्णन कर रहे हैं और इतना सुंदर गो, गोवर्धन शिला का हमें दर्शन प्राप्त हुआ। सो बहुत सुंदर, धन्यवाद। और ये और कुछ नहीं, भगवत कृपा, गुरु कृपा, srila prabhupada जी की कृपा ही समझिए, जैसे घर बैठे हमें यह सुंदर आनंद प्राप्त होता है।